नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल टेक एंड टारगेट पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम एक और जॉब पोस्ट के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों ये जॉब पोस्ट की गई है कॉग्निजेंट की तरफ से और कॉग्निजेंट ने ये जॉब अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर पोस्ट की है जो कि है careers dot cognizant dot com. दोस्तों इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, वहां से जाकर आप ये एक्सेस कर सकते हो और जल्दी से जल्दी इसमें अप्लाई कीजिए। दोस्तों इसमें आपकी प्रोफाइल रहने वाली है एसोसिएट प्रोजेक्ट्स। अब दोस्तों आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो एसोसिएट प्रोजेक्ट से प्रोजेक्ट्स वर्ड देखकर ही ये सोच रहे होंगे भाई प्रोजेक्ट से रिलेटेड काम होने वाला है, बहुत टफ होगा, बहुत डिफिकल्ट होगा। ऐसा कुछ नहीं है। प्रोजेक्ट में भी दोस्तों बहुत चीज़ें होती हैं, प्रोजेक्ट स्टार्ट करने से पहले और प्रोजेक्ट करने के बाद बहुत सारी टेस्टिंग इंक्लूड्स होती है जो हमें परफॉर्म करनी होती है। प्रोजेक्ट देखना पड़ता है कि अगर हम ये करेंगे तो कैसा जाएगा, कि कितने लोगों को अच्छा लगेगा, कितने इसके चांसेस हैं। तो दोस्तों ये सब मैं डिस्कस करूंगा और ये भी बताऊंगा कि कि इसमें एग्जैक्टली आपको करना क्या है। दोस्तों इसकी लोकेशन रहने वाली है आपकी चेन्नई और दोस्तों ये है आपकी जॉब आईडी। दोस्तों मैं आप बता देता हूँ क्वालिफिकेशन। दोस्तों क्वालिफिकेशन रहने वाली है आपकी बीई ग्रेजुएट या एमसीए ग्रेजुएट। दोस्तों ये फाइनल ईयर के बच्चों के लिए नहीं है, ना ना ही फ्रेशर्स के लिए, ना ही कोई इंटर्नशिप है। अगर आप ग्रेजुएट हो तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई कीजिए। और दोस्तों मैं और बता देता हूँ इसमें आपको डिज़ाइन एंड एनालिसिस। अब दोस्तों होता क्या है, जब भी हम कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं। डिज़ाइन होती है, एनालिसिस होती है, उसके बाद थोड़ी बहुत कोडिंग इंक्लूड होती है। और दोस्तों एक बात और बता दूं जिसकी मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, testing, develop a unit test case suite, perform unit testing log results, share defect details. अब दोस्तों हर अगर हम प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो उसको हमें कितनी बार चेक करना होता है, टेस्ट केसेस लगाने होते हैं, S D L C life cycle perform करनी होती है। तो आपको एस डी एल सी की तो ये समझ लीजिए बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। मैं डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप एस डी एल सी के बारे में पढ़ सकते हो। अगर आप वो एक बार पढ़ लेते हो तो दोस्तों उसको रिज्यूमे में मेंशन भी कर दीजिएगा कि मुझे एस डी एल सी आता है। और दोस्तों एस डी एल सी पढ़ने में मुश्किल से मुश्किल आपको चार पांच घंटे लगेंगे, मतलब एकदम परफेक्ट आप हो जाओगे दोस्तों। दोस्तों मैं फिर से एक और बात बता दूं, ये आपकी फुल टाइम जॉब है, आप देख सकते हो एम्प्लॉय स्टेटस रहने वाला है फुल टाइम जॉब। और दोस्तों जॉब पोस्टिंग अभी एक अक्टूबर को ही की है, दो दिन पहले की गई है। तो दोस्तों इसमें ज़रूर अप्लाई कीजिए क्योंकि इसकी लास्ट डेट जब भी हो जाएगी अपने आप बंद कर जाएंगे जब इन पे बहुत सारी एप्लीकेशंस आ जाएंगी। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसमें कैसे अप्लाई करना है। दोस्तों ये क्या ग्रीन बटन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आप ये वाले टैब पर आ जाओगे। दोस्तों you are applying associate projects, job ID जो दे रखी थी। इसके बाद दोस्तों आपको प्रो, प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करते हो आप आ जाते हो ये वाले पेज पर। अब दोस्तों ये दो स्टेप का प्रोसेस है, मैं इसमें अप्लाई नहीं कर रहा तो मैं आपको मेन स्टेप के बारे में बताने वाला हूँ, स्टेप वन के बारे में, जहां आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है। यहाँ आता है अपलोड फाइल। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें एस डी एल सी की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट है। अगर आपको अभी भी एस डी एल सी नहीं आता, एक काम कीजिए, रिज्यूमे में लिख दीजिए एस डी एल सी, क्योंकि अभी इसका इंटरव्यू नहीं होगा, शॉर्टलिस्टिंग नहीं होगी, और एस डी एल सी लिख दीजिए कि बहुत अच्छे से आती है। और जैसे ही आप रिज्यूमे के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसके बाद एस डी एल सी पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि एस डी एल सी में पढ़ने में इतना टाइम नहीं लगे, लगने वाला। मैं अपने डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक शेयर कर दूंगा, वहां से जाकर आप बहुत अच्छे से SDLC के बारे में जान सकते हो। और अगर आप SDLC के बारे में आप जैसे ही जान लोगे तो दोस्तों ये समझ लीजिए आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है कॉग्निजेंट में, और ये ऑफ कैंपस है जहां आप अप्लाई कीजिए और इसकी सैलरी भी बहुत अच्छी है। मैं ज़रूर आपको सैलरी बताऊंगा, इस कमेंट सेक्शन में मुझसे सैलरी के बारे में पूछिए, मैं वहां बताऊंगा। क्योंकि और दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए। दोस्तों कॉग्निजेंट की ऑन कैंपस ड्राइव भी आ रही है, अगर आप लोगों को उसके इंटरव्यू एक्सपीरियंस या और कुछ जानना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।